सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट द परफेक्ट क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की वर्कशीट नंबर 37 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। क्लास सेवन्थ की वर्कशीट है, सब्जेक्ट है इंग्लिश, 17 फरवरी 2021 की वर्कशीट है। क्वेश्चन नंबर ए है, look at the pictures carefully and answer the following question. आपको पिक्चर्स को ध्यान से देखना है, ये जो नीचे दी हुई है, और क्वेश्चंस के आंसर देने। तो देखिए बच्चों, ये पिक्चर्स दी हुई हैं ए बी सी डी, ठीक है। अभी यहाँ हमसे क्वेश्चन पूछे हुए हैं, what is coming out of the chimneys in picture A, तो हम लिख देंगे स्मोक। सेकंड क्वेश्चन है, what is the man in picture B feeling, why is the man in picture B is feeling irritated. तो देखिए ये क्यों इरिटेटेड है, तो हमें पिक्चर में भी दिखाया हुआ है, हम यहाँ आंसर में लिख देंगे due to noise pollution, noise pollution के कारण। क्वेश्चन नंबर थ्री में है, what is shown in picture D, picture D में क्या दिखाया हुआ है, तो पिक्चर डी देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर क्या दिखाया हुआ है, यहाँ पर एयर पॉल्यूशन होता है ना, उसकी वजह से वो दिखाया हुआ है, जो बहुत सारी गाड़ियों की वजह से स्मोक से जो निकलती है एयर, ठीक है, पॉल्यूटेड एयर, उसकी वजह से पॉल्यूशन होता है, तो एयर पॉल्यूशन हो रहा है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर फोर है, how does water in rivers get polluted as shown in picture C, कि जो पानी है नदियों में वो पॉल्यूटेड हो जाता है, जैसे कि पिक्चर में दिखाया हुआ है, वो कैसे होता है, कौन सी पिक्चर की बात कर रहे हैं, इस वाली पिक्चर की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो देखिए ये कैसे वो हो रहा है, तो हम इसका आंसर लिख देंगे ड्यू टू इंडस्ट्रियल वेस्ट, जो औद्योगिक वेस्ट निकलता है, कचरा या गंदगी, गंदा पानी, उसकी वजह से ये पानी प्रदूषित होता है। अब यहाँ पर, यहाँ पर है question number B, state which statements are true and which are false. आपको बताने कौन से स्टेटमेंट्स सही हैं और कौन से गलत हैं। फर्स्ट है, we can throw garbage in open areas, हम खुले एरिया में, अ, कचरा फेंकते हैं, तो इसका हम लिख देंगे फॉल्स, ये बिल्कुल गलत है। सेकेंड है, growing more and more trees can improve the quality of the air, अधिक से अधिक पेड़ उगाने से हवा की जो क्वालिटी होगी वो इम्प्रूव हो सकती है, सुधर सकती है, ये बात बिल्कुल ठीक है। थर्ड है, carpooling is a good option to control air pollution, ये भी ठीक है। फोर्थ है, we can use polluted water to make food, हम गंदे पानी का खाना बनाने में यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल नहीं, करेंगे तो हम बीमार हो जाएंगे गंदे पानी से, तो फॉल्स लिख देंगे। फिफ्थ है, if animal eat garbage throw in open they may also fall sick, अगर खुले में फेंका हुआ कूड़ा कचरा एनिमल्स खा लेंगे तो वो बीमार पड़ सकते हैं। ये बात बिल्कुल ठीक है, बीमार पड़ सकते हैं। सिक्स है, it is safe to throw harmful waste and chemicals into the river. क्या ये पूछ रहे हैं कि नदियों में और नदियों में जो केमिकल्स होते हैं, रसायन और ख़तरनाक जो कचरा होता है उसे फेंकना सुरक्षित है, तो ये बात बिल्कुल गलत है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर थ्री में आपको स्पेस दिया हुआ है, यहाँ पर आपसे बोला हुआ है write a paragraph in about eighteen to hundred words on pollution. आपको पॉल्यूशन पर अस्सी से सौ शब्दों में एक पैराग्राफ लिखना है, तो वो बच्चों हम लिख देते हैं पैराग्राफ सिक्स क्लास के अकॉर्डिंग, ठीक है। छोटा सा पैराग्राफ लिखेंगे तो यहाँ से देखिए छोटा सा ही है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, इतना आपको लिखना है, एट्टी टू हंड्रेड वर्ड्स का ही है। Pollution is the addition of unwanted substance into the environment that can damage our earth. Pollution जो है वो पृथ्वी पर, पृथ्वी पर हमारी पृथ्वी को डैमेज कर सकता है। किसके कारण? जो पर्यावरण में अनचाहे पदार्थ हैं उनके जुड़ने के कारण, ठीक है। तो वो पॉल्यूशन कहलाता है कि उससे डैमेज हो सकता है। There are four main types of pollution. Pollution के चार मुख्य प्रकार हैं, कौन-कौन से हैं? वाटर पॉल्यूशन, ठीक है, जल प्रदूषण, एयर पॉल्यूशन, वायु प्रदूषण, सॉइल पॉल्यूशन, मिट्टी में जो प्रदूषण होता है, नॉइस पॉल्यूशन, जो ध्वनि प्रदूषण होता है। सॉइल को हम, सॉइल पॉल्यूशन को हम लैंड पॉल्यूशन भी कहते हैं। All kinds of pollution are a result of careless activities by man. सभी प्रकार के प्रदूषण जो है मनुष्य द्वारा लापरवाही से की गई एक्टिविटीज़ का परिणाम होते हैं। We dump waste directly into water bodies. हम कचरे को सीधा ही जो पानी की जलराशियाँ होती हैं, वाटर बॉडीज़ होती हैं, उनमें फेंक देते हैं। Which results in water pollution, जिसके कारण जल प्रदूषण होता है। Air pollution is caused when vehicles release smoke into the atmosphere and make it difficult to breathe for all organism. Air pollution किस चीज़ का कारण है? जब व्हीकल्स जो है उनसे धुआं निकलता है, स्मोक निकलता है वायुमंडल में और सभी प्राणियों के लिए सांस लेना मुश्किल हो जाता है। अब यहाँ पर बताया हुआ है soil pollution is caused by directly dumping our waste into landfill. पूरे मैदानों में जब हम कचरे को सीधा फेंक देते हैं तो उससे सॉइल पॉल्यूशन होता है। Noise pollution is not visible. Noise pollution हमें दिखाई नहीं देता, but it is a dangerous form of pollution, लेकिन ये प्रदूषण की एक ख़तरनाक फॉर्म है, उसका ख़तरनाक रूप है। That can damage our ears, जो कि हमारे कानों को नष्ट कर सकता है। तो बस इतना लिख देंगे बच्चों, आपकी वर्कशीट सॉल्व हो गई, पैराग्राफ भी हो गया आपका, ठीक है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.